नमस्कार दोस्तों मेरे चेनल में आप सभी का स्वागत है और अभी हम है कोकडी में जहां पर सीमाहापुरान हो रहा है मेरे साथ है केशह जी केशनी साच जी तो हम दूनों जो अभी कोकडी आहت हुए है सीव महापुरान की कथा सुनने के लिए तो दोस्तों यह जो है वीडियो बहुत लंबा होगा यह मैं एक दो तीन पार्ट में बनाऊंगा पहले पार्किंग की क्या विवस्ता है उसके बाद दिखाऊंगा खाने पिने के स्टाल होगा रखी फिर आप लोग को दिखाऊंगा क मैं वीडियो में बने रहे और मैं आपको पूरा का पूरा पूरा जएं जानकारि दूण fungus क कखा पीए और आज थिसरा दिन है दोस्तों आज पास्तारिख guarantee बने के संवे सियू महा पुरान की कथा सुनने लिए तो बिलकुल आप लोग आईए कोगड़ी बलौदा वाजर और शिव महापुरान कथा का अनन्द लीजिए तरे गाड़ी तो तो देख रहे हूं गाइस कितने यहाँ पे कार हैं यह तो कार का एक पार्किंग स्कल है आगे जो साइड में है वो बाइक का कार का अलग है और कापी ज्यादा भीड़े देखे रोड में बहुत ही ज्यादा भीड़े कि कि अब वर्दस्त है आदा जी कि अब बुक्त है जो नह बुक्षक्षण कार में यह तो थार्किंग कि अब तो उप्षक्त है कि अब यह तो जो फार्किंग गारी को गारी गारी को तो देख रहे हैं दोस्तों कितना जो है भीड है ये पाइक देखके आप देखें बहुत ही ज्यादा भीड़े दोस्तों बहुत ही ज्यादा यह एक और पार्किंग की जगह है देखिए यहां भी काफी सारी गाड़िया है और कफी लोग यह देखिए जो है रोड पे ही पार्किंग लगा लिये है तुक्ति है उस्केट इसके उपर ही पार्किंग लगा के लोग चले गए हैं यह हाइवे पर ही सेकंड गेट है दोस्तों और यह देखिए एक बहुत ही भड़ी पार्किंग की दगा तो सारे जो है खेतों को इन लोगों ने पार्किंग की जगा बनाई हुई है तो बहुत ही बड़ी एरिया में पार्किंग ऐसा समझ लीजिए करीब करीब साओ डेड़ सो एकर में पार्किंग है यहु अच्छा है राखे के यहु बाने है राखे के तो गाइस यह जितना भी मैं पार्किंग इस्थल आप लोग को दिखा रहा हूं यह पूरा का पूरा जो है बाइपास रोड का है जो बलोदा बजार भाटा पारा बाइपास है उसका है तो यह सारे पार्किंग आप हाइवे की तरफ ही आपको मिलेंगे आप का पारा बाइपी दो आप का बाइप के आपको मिलेंगे एक जोगार धर अ का क्रीक्षा पार्क आपके जोग पाइपास है जो पारभ का है आच में आच आज लिए तो यह देखे गाई में यह है अठमा पार्किंग इसनिख लाई यह चो बोर देखिए यहां भी कितनी गाडिया देखिंग और ढांगो जेट वह किसे तो यह तो खाली पार्किंग इस्थल आप लोग को दिखा रहे हैं जबर्दस्त है इतना भीड़ है इतना भीड़ है गाडियों से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं यहां पे कितना भीड़ है कि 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 कर दो कर दो कि